हाय एवरीवन, तो फाइनली हम एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट, होस्टिंग और कॉल स्टैक वाला टॉपिक पढ़ के अब हम रेडी हैं स्कोप समझने के लिए। तो इस वीडियो में हम स्कोप समझेंगे और देखेंगे स्कोप क्या होता है और उसका क्या यूज़ होता है। तो चलो मैं अपने स्क्रीन पर आ जाता हूँ। स्कोप बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही क्रूशियल टॉपिक है इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और एक अच्छा कोड लिखने के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। और अगर कोई आपको कभी प्रॉब्लम आती है, कोई एरर आती है, तो अगर आपको स्कोप समझ आता है तो आप बहुत ही आराम से वो प्रॉब्लम को आप फाइंड कर सकते हैं। आपको समझ में आ जाएगा अच्छा हाँ ये वेरिएबल हमने यहाँ पे डिक्लेयर किया था तो यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम स्कोप को एकदम अच्छे से समझेंगे। यहाँ पर मैंने एक छोटा सा प्रोग्राम क्रिएट कर लिया है, एक index.html फाइल है और उससे कनेक्टेड JavaScript फाइल है। इसमें थोड़ा सा कोड लिखा है, इसको आप Starter Code को डाउनलोड कर लेना, फिर उसके बाद स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैंने क्या किया है, यहाँ पर एक वेरिएबल क्रिएट किया है यूज़र नेम, उसके अंदर रख दिया मैंने अनुराग। फिर यूज़र एज है, उसके अंदर 25 लिखा है, और फिर एक ऐड नाम से फंक्शन क्रिएट किया है और इसको अभी मैंने कॉल नहीं किया है, तो इसको अभी हम कॉल कर देते हैं ताकि ये हमारा फंक्शन रन हो जाए। तो इस फंक्शन के अंदर मैंने x और y नाम से दो वेरिएबल बनाया और उसको ऐड करके कॉन्सोल लॉग करवा रहा हूँ। तो अभी अगर हम अपने कॉन्सोल में जाके देखें तो ये 13 आ रहा है, 8 5 13, और फिर ये प्रोग्राम एंडेड ऐसा करके आ रहा है। और अगर हम देखो, हमने एक वेरिएबल बना दिया है x, x के अंदर 5 डाल दिया है, तो यहाँ पर हम x और y को यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर इस फंक्शन के अंदर यूज़ कर पा रहे हैं। लेकिन अगर हम यही सेम चीज़ ये console log x and y बाहर करें, ये मान लो हम बाहर करते हैं, एक सेकेंड कुछ एक्स्ट्रा भी कट हो गया, मैं वहाँ पे रहने देता हूँ और बाहर भी करता हूँ, तो देखो ये दे रहा है error, x is not defined. अब ये y का एरर नहीं दे रहा है क्योंकि एक बार जब एरर आ जाती है तो हमारा प्रोग्राम पूरा स्टॉप हो जाता है, उसके आगे नहीं बढ़ता है। नहीं तो अगर हम आ, केवल x को कॉन्सोल लॉग करवाने की कोशिश करेंगे तो भी ये बताएगा x is not defined, और अगर हम y को कॉन्सोल लॉग करवाने की कोशिश करेंगे तो बोलेगा y is not defined, और फिर उसके बाद की कोई लाइन रन नहीं होगी। यहाँ पे देखो ये एक प्रोग्राम एंडेड वाली लाइन नहीं रन हो रही है। तो लेकिन अगर मैं इस कॉन्सोल लॉग को इसके नीचे कर दूं तो प्रोग्राम एंडेड वाली लाइन रन होगी। ये देखो प्रोग्राम एंडेड वाली लाइन रन हुई, उसके बाद एरर आता है। तो ऊपर से कोड रन होना शुरू होता है, लेकिन जैसे ही एरर आता है हमारा प्रोग्राम स्टॉप हो जाता है। अगर मैं इन दोनों के बीच में रख दूं तो ये ऐड करके इसका रिजल्ट 13 दिखाएगा, फिर उसके बाद जैसे इस लाइन पे पहुंचेगा एरर आ जाएगी और हमारा ये वाला लाइन नहीं रन होगा। तो ये देखो 13 रिजल्ट दिख रहा है, लेकिन उसके नीचे प्रोग्राम एंडेड वाली लाइन नहीं रन हो रही क्योंकि यही लाइन नंबर 13 पर ही एरर आ गया है। अब ये सोचने वाली बात है कि हमने यहाँ पे वेरिएबल तो डिफाइन कर दिया, डिफाइन कर दिया, डिक्लेयर कर दिया, उसके अंदर वैल्यू भी डाल दी और उसके नीचे हम यूज कर रहे हैं इसको, हमने फंक्शन को भी कॉल कर दिया तो ये मेमोरी में जाके स्टोर भी हो गया होगा। तो हाँ, ये मेमोरी में जाके स्टोर हो जाता है, लेकिन अगर हमने कोई भी फंक्शन क्रिएट किया है तो उसके अंदर के वेरिएबल्स केवल उसी के अंदर ही एक्सेसिबल होंगे, इस फंक्शन के अंदर ही। अगर ये हमारा पूरा फंक्शन है तो इस फंक्शन के अंदर इस करली ब्रैकेट और इस करली ब्रैकेट के बीच में कहीं भी हम एक्सेस कर सकते हैं, उसके बाहर नहीं एक्सेस कर सकते। तो अभी हम यहाँ पे बाहर एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे एरर आ रही है। लेकिन अगर हम यहाँ पर यूजर नेम को कंसोल लॉग करते हैं तो वाई की जगह पे तो कोई एरर नहीं आएगी, क्योंकि यूजर नेम पूरे ग्लोबल में डिफाइंड है और उसको कहीं भी एक्सेस किया जा सकता है। तो ये देखो अनुराग इसके अंदर से आ रहा है, और इसको मैं अगर कट करके यहाँ पर भी कर देता हूँ एक फंक्शन के अंदर, तो उस फंक्शन के अंदर भी हम एक्सेस कर सकते हैं, क्योंकि एकदम ग्लोबल लेवल पे, बाहर के लेवल पे डिफाइंड है। तो यहाँ पर ये देखो लाइन नंबर एट से, ये हमारा लाइन नंबर एट है, यहाँ से आउटपुट आ रहा है यूजर नेम का। जो भी वेरिएबल्स हम बाहर डिफाइन करते हैं वो किसी भी फंक्शन के अंदर हम एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन अगर हमने किसी फंक्शन के अंदर डिफाइन कर दिया किसी वेरिएबल को, तो वो वेरिएबल केवल उसी फंक्शन के अंदर ही एक्सेसिबल होगा। तो एक बार हम चलते हैं अपने ब्लैक बोर्ड पर और समझते हैं ये हमारा स्कोप कैसे क्रिएट होता है हमारे प्रोग्राम के अंदर। तो यहाँ पर आ, मैंने एक बॉक्स क्रिएट कर लिया है पहले ही, और यहाँ पर लिख दिया है global scope. तो global scope हमारा दो कैटेगरी में होता है एक्चुअल में, एक तो विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर होता है सारा वेरिएबल और दूसरा स्क्रिप्ट स्कोप के अंदर होता है। तो अगर हम यहाँ पर आके देखें, एक बार मैं इसको डीबगर लगा दूं, यहाँ पे कहाँ गया ये हमारा JavaScript, यहाँ पर मैं डीबगर लगा देता हूँ, तो यहाँ पर आके रुक जाएगा, तो हमें ये दिखेगा एक स्क्रिप्ट दिख रहा है और एक ग्लोबल दिख रहा है। तो एक्चुअल में ये दोनों global scope ही है, बस यहाँ पे स्क्रिप्ट लिखा है। तो स्क्रिप्ट स्कोप तब आता है जब हम कॉन्स्ट और लेट का यूज करते हैं। जो भी वेरिएबल्स को हम लेट और कॉन्स्ट का यूज करके क्रिएट करते हैं वो स्क्रिप्ट स्कोप के अंदर आ जाते हैं, लेकिन ये एक global scope ही है। तो यहाँ पर हम कर सकते हैं एक स्क्रिप्ट स्कोप इसके अंदर क्रिएट होगा और एक देखो ये नीचे यहाँ पे ग्लोबल लिख के आ रहा है ना, लेकिन यहाँ पर देखो तुम्हें विंडो भी लिख के आएगा ये। तो ये एक्चुअल में विंडो ऑब्जेक्ट है, जो कि हम यहाँ पे कंसोल में आके अगर लिखते हैं विंडो तो इसको एक्सेस कर सकते हैं। एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर हमारे सारे वेरिएबल्स आ जाते हैं, वेरिएबल्स और functions. जैसे कि अभी हमने ऐड फंक्शन क्रिएट किया है ना, तो ऐड फंक्शन यहाँ पे आ गया है। और यहाँ पर अगर हवर करेंगे, ये एक सेकेंड, इसको अगर हवर करते हैं तो ये उसके अंदर का पूरा कोड यहाँ पे आ गया है ऑलरेडी। अभी हमने पहले ही पहले लाइन पे पॉज कर दिया है, लेकिन वो आ गया क्योंकि मेमोरी क्रिएशन फेज पहले रन होता है और मेमोरी क्रिएशन फेज में ही पूरा का पूरा फंक्शन जो होता है हमारे मेमोरी के अंदर जाके स्टोर हो जाता है। अगर आपने एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट वाली वीडियो नहीं देखी है तो हो सकता है ये वीडियो में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो, इसीलिए आपको वो वीडियो पहले देखनी चाहिए, उसके बाद ये वीडियो देखनी चाहिए। मैं डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आई बटन में भी दे दूंगा, आप उसको पहले जाके देख लेना, फिर इसको देखना तो अच्छे से समझ आए, आएगा। और आपके सिस्टम में हो सकता है ये स्कोप इधर ना आ रहा हो, वो डिपेंड करता है आपका जूम लेवल कितना है। अगर आपका जूम लेवल थोड़ा सा कम ज़्यादा होगा तो ये इधर आ जाएगा, मतलब अगल बगल आ जाएगा, साइड बाय साइड आ जाएगा। लेकिन मैंने इसको जूम इन कर लिया है इसीलिए ये यहाँ आ रहा है। तो इसको मैं और स्पेस दे देता हूँ थोड़ा सा। अब हम यहाँ पर स्कोप पर फोकस करेंगे क्योंकि हम स्कोप पढ़ रहे हैं इस वीडियो में, तो हम सब कुछ इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। अब फिर से हम अपने ब्लैक बोर्ड पे आ जाते हैं और इसको बना देते हैं विंडो ऑब्जेक्ट। विंडो ऑब्जेक्ट जो हमारा global scope होता है वो दो कैटेगरीज में डिफाइंड होता है, एक विंडो ऑब्जेक्ट और दूसरा स्क्रिप्ट स्कोप। ये दोनों के अंदर जो भी वेरिएबल्स होंगे उसको हम अपने प्रोग्राम में कहीं भी यूज कर सकते हैं। लेकिन इन दोनों में डिफरेंस, अब आप सोच रहे होंगे इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो एक तो डिफरेंस मैंने ये बता दिया कि लेट और कॉन्स्ट का यूज करके जब हम वेरिएबल्स क्रिएट करते हैं तब ये स्क्रिप्ट स्कोप में जाते हैं। तो अगर हम वार का यूज करके क्रिएट करें एक वेरिएबल तो वो कहाँ जाएगा, तो विंडो ऑब्जेक्ट में जाएगा। और फिर उसमें क्या एक्चुअल डिफरेंस होता है वो अभी मैं दिखाता हूँ। तो एक मैं कर देता हूँ इसको लेट, यूजर नेम को मैं लेट कर देता हूँ, नहीं यूजर नेम को कॉन्स्ट रहने देते हैं, इसको लेट कर देते हैं और एक नया वेरिएबल क्रिएट करते हैं। आ, आ, इसको वार का यूज करके क्रिएट करेंगे, हम ए नाम दे देते हैं और इसमें एक नंबर 50 असाइन कर देते हैं, बस ऐसे ही। और ए नाम मैंने इसलिए दिया ताकि हमारे विंडो ऑब्जेक्ट में सबसे ऊपर ही दिखे, नहीं तो स्क्रॉल करके हमें बहुत नीचे जाना पड़ेगा। तो अगर मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ तो देखो ये यूजर एज और यूजर नेम दोनों स्क्रिप्ट स्कोप में आया है, लेकिन ए जो है वो विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर गया है। ये इसको अगर एक्सपेंड करते हैं तो ये देखो ये विंडो के अंदर आया है ए, और अभी ये अनडिफाइंड दिखा रहा है। अनडिफाइंड इसीलिए दिखा रहा है क्योंकि हमने पहले ही रोक दिया उसकी वैल्यू, हमने आ, पहले ही रोक दिया है कोड एग्जीक्यूशन फेज में ही, और उसके अंदर वैल्यू गई नहीं है तो अनडिफाइंड हमें दिखा रहा है। तो कोई बात नहीं, अगर हम इसको आगे बढ़ा देंगे तो इसके अंदर वैल्यू आ जाएगी 50। ये देखो आगे बढ़ा दिया, इसके अंदर 50 वैल्यू आ गई है। अब हम क्या करते हैं, इसके बीच में एक्चुअल डिफरेंस समझते हैं। तो अगर हम यहाँ पे एक बार फिर से विंडो टाइप करके मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर अगर मैं विंडो टाइप करता हूँ तो ये देखो एक ए आ रहा है और इसके अंदर 50 आ रहा है। और अगर हम चाहें तो हम लिख सकते हैं विंडो डॉट ए और हमें वही वैल्यू मिल जाएगी, ए जो हमने वेरिएबल क्रिएट किया है वो वैल्यू मिल जाएगी। लेकिन अगर हम विंडो डॉट यूजर नेम करते हैं तो हमें ये वैल्यू नहीं मिलेगी क्योंकि ये विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर नहीं है, ये स्क्रिप्ट स्कोप के अंदर है। लेकिन अगर हम यूजर नेम करते हैं तो हमें ये वैल्यू मिल जाती है। यूजर एज करते हैं, यूजर एज अगर कर दें तो हमें ये वैल्यू मिल जाएगी। तो इसको हम जो भी स्क्रिप्ट स्कोप के अंदर वेरिएबल जाते हैं उसको हम विंडो डॉट करके नहीं एक्सेस कर सकते हैं। विंडो डॉट करके अगर एक्सेस करेंगे तो अनडिफाइंड देगा। अनडिफाइंड का मतलब अगर किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर कोई भी प्रॉपर्टी तुम एक्सेस करते हो और अगर वो एग्जिस्ट नहीं करती है प्रॉपर्टी वहां पर, जैसे कि अगर हम विंडो डॉट कुछ भी कर दें, ये A B C D E F G H जो भी कर दिया है तो भी अनडिफाइंड आएगा। तो जब किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर कोई भी प्रॉपर्टी, ऐसी प्रॉपर्टी जो कि एग्जिस्ट नहीं करती है, उसको एक्सेस करने की कोशिश जब हम करते हैं तो अनडिफाइंड आता है। तो वही केस यहाँ पर भी हो रहा है। हमने window dot user name access करने की कोशिश की और वो यूजर नेम विंडो के अंदर नहीं है, विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर नहीं है, इसीलिए अनडिफाइंड आ रहा है। चलो हम अपने ब्लैक बोर्ड में इसको क्रिएट करते हैं, वेरिएबल्स कौन कहाँ पे क्रिएट हो रहा है। तो जो हमारा ए नाम से वेरिएबल है वो यहाँ पर क्रिएट हो रहा है ए, और फिर इसके अंदर आ जाएगी वैल्यू। अब हम अनडिफाइंड अनडिफाइंड नहीं रखेंगे, सीधा हम 50 रख देते हैं। वो हमने अनडिफाइंड ये सब हमने मेमोरी क्रिएशन फेज में एग्जीक्यूशन कोड एग्जीक्यूशन वाले वीडियो में रखा था और एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट वाले वीडियो में भी रखा था। तो अब हम सीधा इसके अंदर इसके अंदर सीधा वैल्यू डाल देते हैं। और इसका कलर मैं, इसका फॉन्ट साइज ये तो बहुत छोटा हो गया, फॉन्ट साइज नहीं, मैं कलर चेंज कर देता हूँ, ये ब्लू कलर कर देते हैं और फॉन्ट साइज मैं हल्का खुद से छोटा कर देता हूँ, नहीं तो मैं इन दोनों का ही बड़ा कर देता हूँ फॉन्ट साइज। हम्म तो ये हमारा ए वेरिएबल क्रिएट हो गया है, हमारे global scope के अंदर है जो कि विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर है, और स्क्रिप्ट स्कोप के अंदर हमारे दो वेरिएबल्स क्रिएट होंगे। यहाँ पर एक यूजर नेम क्रिएट होगा, तो इन्हीं दोनों को कॉपी कर लेते हैं और ये हो जाएगा यूजर नेम। इसको थोड़ा सा दूर कर देते हैं, और भी दूर करना था इसको। यूजर नेम के अंदर आ जाएगा अनुराग और फिर हो जाएगा यूजर एज, उसके अंदर आ जाएगा 25 नंबर। तो इस तरह से हमारा global scope पूरा क्रिएट होगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है आपको लगे, क्योंकि सोर्सेस के अंदर अगर आते हैं तो यहाँ पर ये ग्लोबल यहाँ पे लिख के आ रहा है और विंडो यहाँ पर। एक्चुअल में इसको अगर आ, मेरे हिसाब से तो ये विंडो यहाँ पे लिख के आना चाहिए और स्क्रिप्ट यहाँ पे लिख के आना चाहिए, और ग्लोबल एक बड़ा स्कोप क्रिएट करना चाहिए जिसके अंदर ये दोनों हो। लेकिन कोई बात नहीं, हमें समझ आ रहा है ये विंडो वाला विंडो वाला ऑब्जेक्ट है और ये स्क्रिप्ट स्कोप है और ये दोनों एक global scope के अंदर है। ये हमारा पूरा global scope है, उसके अंदर ही विंडो ऑब्जेक्ट है और उसी के अंदर ही ये हमारा स्क्रिप्ट स्कोप है। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ और इसको थोड़ा सा नीचे कर देते हैं। तो अब इस global scope के अंदर जितने भी वेरिएबल्स होंगे वो हर एक फंक्शन के अंदर एक्सेसिबल होंगे, हर एक जगह पे पूरे प्रोग्राम में कहीं भी हम इसको एक्सेस कर सकते हैं। बस इन दोनों में डिफरेंस ये है कि हम ए को विंडो डॉट ए करके एक्सेस कर सकते हैं और ये जो स्क्रिप्ट के अंदर है उसको हम window dot user name, window dot user age करके नहीं एक्सेस कर सकते हैं। और इस विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर केवल यही नहीं, केवल ए वेरिएबल ही नहीं आया है, इस विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर हमारा ये वाला वेरिएबल भी आया है। वेरिएबल नहीं, ये फंक्शन, ये पूरा का पूरा फंक्शन आएगा।
और उसका पूरा ये बनेगा, एक उसका नाम लिखा जाएगा ऐड, और ऐड के बाद उसका पूरा पूरा कोड रहेगा यहाँ पर, यहाँ पर उसका पूरा कोड, ये यहाँ से यहाँ तक हमारी मेमोरी के अंदर ये पूरा कोड उसका आ जाएगा। और मैं इस पूरे कोड का फॉन्ट साइज छोटा कर देता हूँ, थोड़ा सा और छोटा। हम्म तो ये पूरा का पूरा कोड हमारा ऐड फंक्शन के अगेंस्ट आ जाएगा। मतलब ऐड एक एक ऐड नाम से एक की क्रिएट होगी हमारे विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर, और वो उसके अंदर पूरा का पूरा कोड आ जाएगा। एक बार फिर से देख लेते हैं। देखो विंडो है, विंडो ऑब्जेक्ट, और उसके अंदर ये देखो ऐड है, इस पे हवर करोगे तो वही पूरा का पूरा कोड है जो कि हमने ऐड फंक्शन को क्रिएट किया है, वो पूरा का पूरा कोड है। अब अगर हम चाहें तो इस ऐड को भी विंडो डॉट ऐड करके कॉल कर सकते हैं। अगर हम विंडो डॉट ऐड करेंगे तो भी हमारा ये फंक्शन आएगा। और ये देखो रिजल्ट दे दिया थर्टीन, और फिर ये ये एरर दे रहा है, ये बोल रहा है कि can not access user name before initialization. तो हमने क्या किया, हमने अपने कोड को यहीं पर पॉज कर दिया है। अभी यूजर नेम के अंदर अनुराग नहीं गया, यूजर नेम के अंदर अनडिफाइंड है, तो कॉन्स्ट वाला वेरिएबल है जिसके अंदर अनडिफाइंड है, तो हमें पता है जब तक कॉन्स्ट के अंदर कोई वैल्यू नहीं चली जाती तब तक कॉन्स्ट या लेट के अंदर तब तक हम उसको नहीं एक्सेस कर सकते हैं। और हमने इसको पहले ही कॉल कर दिया है तो ये एक एरर आ रही है। हमने अपने प्रोग्राम को पॉज करके ऐड को यहाँ पर कॉल कर दिया तो वो एरर आ गई क्योंकि अभी यूजर नेम के अंदर अनडिफाइंड है और ये टेम्पोरल डेड जोन में है। हमने ये देखा था कॉन्स्ट और लेट जो वेरिएबल्स होते हैं जब तक उनके अंदर अनडिफाइंड होता है मेमोरी क्रिएशन फेज के द्वारा जब भी अनडिफाइंड रखा जाता है तब उनको एक टेम्पोरल डेड जोन में डाल दिया जाता है और उसके कारण उस, उसको हम एक्सेस नहीं कर पाते हैं। तो ये जो एरर आई है इसी कारण से आई है। अब मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। अब हमने ये देख लिया कि विंडो के अंदर जितने भी चीजें जाती हैं विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर, उसको हम विंडो डॉट करके एक्सेस कर सकते हैं। स्क्रिप्ट के अंदर वाले चीजों को विंडो डॉट करके नहीं एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन दोनों हैं ग्लोबल। हम कहीं भी अगर सीधा सीधा नाम लिखेंगे वो एक्सेस हो जाएगा, ए भी एक्सेस हो जाएगा, ऐड भी एक्सेस हो जाएगा, यूजर नेम भी एक्सेस हो जाएगा और यूजर एज भी एक्सेस हो जाएगा। इसको मैं हल्का सा ऊपर कर देता हूं। तो अब क्या होगा, जैसे हम यहाँ पर लाइन नंबर 14 पर हम ऐड को कॉल करते हैं जब, तो इसका खुद का एक स्कोप क्रिएट होगा। हमने देखा था एक ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट होता है, उसके अंदर उसका एक फंक्शन का एक खुद का एक एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट क्रिएट होता है। तो कुछ उसी तरह से रहेगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है। तो वो डिफरेंस क्या होता है वो भी हम देखेंगे। तो देखो जैसे ही हम इसको कॉल करेंगे, इस फंक्शन का खुद का एक स्कोप क्रिएट होगा और उस स्कोप का नाम होगा लोकल। तो एक बार मैं इसका फॉन्ट साइज थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूं और लिखता हूं लोकल, और इसका कलर कर देते हैं व्हाइट। लोकल, लेकिन ये किसका लोकल है, ये ऐड का लोकल है।
ये ऐड फंक्शन का local scope है। इसको मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूं और इस local scope के अंदर ये x और y वेरिएबल क्रिएट होंगे और इसके अंदर फिर यहाँ पर कोई विंडो और स्क्रिप्ट करके कुछ भी नहीं होता है। ये सीधा local scope रहेगा और इसके अंदर हमारा x और y नाम से वेरिएबल क्रिएट हो जाएगा। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूं और यहाँ पर एक x नाम से और एक y नाम से वेरिएबल क्रिएट हो जाएगा। मैं यहीं से कॉपी कर लेता हूं। X के अंदर कितना रखा है, 5 और y के अंदर 8। तो इस local scope के अंदर दो वेरिएबल्स क्रिएट होंगे, x और y, और एक और चीज क्रिएट होगा दिस। यहां पर मैं दिस लिख देता हूं, लेकिन उसको हम बाद में समझेंगे। दिस एक ऑब्जेक्ट रहेगा, एक और वेरिएबल क्रिएट होगा दिस। एक्चुअल में ये सबसे ऊपर लिख के आएगा तो मैं इसको ऊपर ही कर देता हूं। एक दिस होगा और ये दिस एक ऑब्जेक्ट होगा और इस ये जो दिस ऑब्जेक्ट है ना, ये बदलता रहता है। अब ये जो दिस कीवर्ड है इसके ऊपर ही मैं एक वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है। ये हर एक केस में, अलग अलग केस में बदलता रहता है। कभी इसके अंदर कोई दूसरा ऑब्जेक्ट रहेगा, कभी कोई दूसरा ऑब्जेक्ट रहेगा और कभी कुछ भी नहीं रहेगा। तो <laughs> ये दिस ऑब्जेक्ट होता है, कंफ्यूजिंग होता है, तो अभी के लिए इसको इग्नोर कर देना। लेकिन अगर हम यहाँ पर आते हैं, अपने एक बार प्रोग्राम को रिलोड करते हैं और हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, तो अभी देखो ये स्क्रिप्ट है, स्क्रिप्ट और ग्लोबल है। और जैसे ही हम यहाँ पर पहुँचेंगे इस पर्टिकुलर फंक्शन के अंदर, जब भी हम कॉल करेंगे, जैसे ही इस लाइन को एग्जीक्यूट करेंगे, एक अंदर वैल्यू जाएगी और फिर हमारा लाइन का कंट्रोल यहाँ पे आ जाएगा ऐड के ऊपर। तो यहाँ पर देखो सीधा यहाँ पे आ गया। और जैसे ही इस फंक्शन के अंदर हमारा कंट्रोल जाएगा, जैसे ही फंक्शन कॉल होगा, ये पूरा कंट्रोल, ये जो ग्रीन लाइन है इसके अंदर आ जाएगी और यहाँ पर एक लोकल करके आ जाएगा। और ये देखो लोकल करके आ गया, लेकिन उसके आगे यहाँ पर ऐड नहीं लिखा है, तो इधर ऐड नहीं लिख के आता है। लेकिन बस तुम ये समझ लो कि ये ऐड का ही स्कोप है, क्योंकि उसके अंदर देखो ये दिस है और दिस के सामने एक ऑब्जेक्ट है, एक विंडो ऑब्जेक्ट है। अभी तो ये विंडो ऑब्जेक्ट है, लेकिन ये बदलता रहेगा, ये एकदम फिक्स्ड नहीं होता है। तो कब ये विंडो होता है, कब कुछ दूसरा होता है, कब क्या होता है, ये सब कुछ हम आगे आने वाली वीडियोस में देखेंगे। अभी के लिए दिस को इग्नोर कर दो। हर एक फंक्शन के अंदर दिस होता है। और यहाँ पर देखो x और y आ गया है और उसके अंदर अनडिफाइंड है। ये जो local scope है ये इस ऐड वाले फंक्शन का जो भी कॉल स्टैक के ऊपर है और जहां पर हमारी एरो है, इसका local scope है यहाँ पर। तो इसके अंदर जो भी वेरिएबल्स हैं वो केवल इसी फंक्शन के अंदर एक्सेस हो सकते हैं, इसके बाहर नहीं एक्सेस हो सकते। लेकिन इसके बाहर जो भी है, इसके बाहर अभी global scope में ये है, तो global scope का जो भी वेरिएबल है उसको एक्सेस कर सकता है ये फंक्शन। तो इसीलिए जब हम यूजर नेम को एक्सेस करते हैं तो एक्सेस हो जाता है। अगर यहाँ पर हमारे पास एक और दूसरा फंक्शन होता और उसका नाम होता है सब्ट्रैक्ट। मैं इसका नाम दे देता हूँ सब्ट्रैक्ट, और इसको भी हम कॉल कर लेते हैं, यहाँ पर ऐड के नीचे कॉल कर लेते हैं। तो देखो, तो जैसे जैसे हम इस लाइन को आगे बढ़ाएंगे, पूरा मतलब एक एक लाइन करके रन होगा, कंसोल में लॉग करेगा, ये x plus y console log करेगा, फिर यूजर नेम कंसोल लॉग करेगा, और जैसे ही हमारा फंक्शन एंड होगा ये local scope खत्म हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। ये कुछ इस तरह से डिलीट हो जाएगा। ये पूरा डिलीट नहीं किया मैंने, पूरा हो नहीं पाया, कुछ इस तरह से पूरा डिलीट हो जाएगा, लेकिन हम डिलीट नहीं करेंगे इसको। आ, मैं इसको आगे बढ़ाता हूँ, लेकिन तुम यहाँ से देखोगे तो डिलीट हो जाएगा, यहाँ से गायब हो जाएगा। तो इसको मैं और आगे बढ़ाता हूँ, अभी तक है, और यहाँ पर देखो ये रिटर्न वैल्यू लिख के आ रहा है, ये रिटर्न वैल्यू इस फंक्शन की क्या है वो लिख के आ रहा है। तो अनडिफाइंड हमने कुछ रिटर्न नहीं किया, इसीलिए रिटर्न वैल्यू यहाँ पे दिखा रहा है। अब इसको हम आगे जैसे ही बढ़ाएंगे हमारा फंक्शन खत्म और ये पूरा इसका स्कोप भी खत्म। तो जैसे ही एक फंक्शन का एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट खत्म होता है, हमने एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट वाले वीडियो में देखा था कि एक फंक्शन जैसे ही एंड होता है उसका पूरा एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट खत्म हो जाता है और उसके अंदर के सारे वेरिएबल्स, सारा स्कोप, अभी हम स्कोप पढ़ रहे हैं तो पूरा स्कोप जो है जिसके अंदर सारे वेरिएबल्स हैं वो सारे डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। तो देखो खत्म हो गया, इसीलिए हम बाहर उसके एक्सेस नहीं कर सकते क्योंकि वो डिलीट हो जाता है, पूरे मेमोरी से गायब हो जाता है और रहेगा भी तो एक्सेस नहीं कर सकते। कुछ केसेस में उसको हम रोक सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम इसको केवल उस फंक्शन के अंदर ही एक्सेस कर सकते हैं जिस फंक्शन के अंदर उस वेरिएबल को डिफाइन किया गया है। तो ये होता है स्कोप। ये यहाँ से पूरा डिलीट हो गया है, यहाँ से पूरा गायब हो गया जैसे हमारा फंक्शन एंड हुआ, और ये भी पूरा डिलीट हो जाएगा, गायब हो जाएगा इस तरह से। लेकिन मैं डिलीट नहीं करूंगा क्योंकि अभी हम और भी functions क्रिएट करेंगे और उसका भी हमें ये बनाना पड़ेगा, तो उसको डुप्लीकेट करना ईजी रहेगा। तो मैं एक और फंक्शन यहाँ पे क्रिएट ही कर लेता हूँ। यहाँ पर इसका नाम मैं दे देता हूँ सब्ट्रैक्ट, और यहाँ पर हम ये बस केवल x माइनस वाई कर देंगे और इसको कॉल कर देंगे सबसे नीचे यहाँ पर। तो अब क्या होगा, हमारा पहले ये वाला फंक्शन कॉल होगा, आगे बढ़ाते हैं, ये सारे वेरिएबल्स डिफाइन हो जाएंगे और उसके अंदर वैल्यू चली जाएगी। फिर ऐड वाला फंक्शन कॉल होगा, ऐड वाला फंक्शन रन होगा, हमने ऑलरेडी देख लिया है, और उसका स्कोप यहाँ पे दिखा रहा है एट एंड फाइव दिखा रहा है, फाइव एंड एट दिखा रहा है, जो भी समझ लो, तो उसका स्कोप है। और यहाँ पर कॉल स्टैक में ऐड है, लेकिन इसको अगर हम जैसे ही एंड करेंगे, देखना ऐड भी यहाँ से गायब होगा और local scope, दोनों पे आंख रखना, एक आंख इस पे एक आंख इस पे <laughs> ऐसे रखना है तुम्हें। देखो दोनों गायब होगा, ये भी गायब होगा, ये भी, लोकल भी गायब होगा और ऐड भी गायब होगा। ये देखो लोकल भी गायब हो गया और ऐड भी गायब हो गया यहाँ से। बस यहाँ पर एनोनिमस बचा है, एनोनिमस मतलब हमारा ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट बचा है यहाँ पे। तो अब हम सब्ट्रैक्ट पे आ गए हैं, सब्ट्रैक्ट को जैसे ही कॉल करेंगे सब्ट्रैक्ट हमारा कॉल स्टैक पे आ जाएगा, सब्ट्रैक्ट का जो भी पूरा एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट है हमारे कॉल स्टैक में आ जाएगा और उसका स्कोप भी यहाँ पे आ जाएगा, स्कोप के अंदर, और फिर उसके अंदर वैल्यू जाएगी। हमने एग्जैक्ट सेम रखा है पाँच और आठ, लेकिन ये जो एक्स है और वो वाला एक्स है उसका कोई कनेक्शन नहीं है आपस में। अगर हम यहाँ पर कंसोल लॉग करेंगे, यहाँ पर हम वैल्यू भी चेंज कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे 15 रखते तो यहाँ पर 15 आता। तो ये देखो जैसे ही ये ये वाला फंक्शन हमारा एंड होगा, यहाँ से भी ये वाली वैल्यू खत्म हो जाएगी, मतलब ये local scope इसका खत्म हो जाएगा और इसका भी local scope खत्म हो जाएगा। तो खत्म करने से पहले एक बार हम इसको डुप्लीकेट कर लेते हैं। यहाँ पे ये मैंने डुप्लीकेट कर लिया और इसको कर देंगे हम सब्ट्रैक्ट। ये सब्ट्रैक्ट का local scope है और उसके अंदर की वैल्यूज अभी हम चेंज कर देते हैं। मान लो हमने 15 और 18 कर दिया, 15 और 18 रख दिया। और ये वाला जब ये क्रिएट होगा, जिस टाइम पर ये क्रिएट होगा उस टाइम तक ये हमारा ऐड वाला डिलीट हो चुका होगा। हमने यहाँ पर देख लिया, ये हमारा ऐड का हमारा पूरा एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट जा चुका है, कॉल स्टैक से हमारा वो भी फंक्शन जा चुका है और यहाँ से उसका local scope भी जा चुका है। तो अगर हम यहाँ पर 15 कर देते हैं, 15 और 18 तो ज़्यादा सही रहेगा। यहाँ पर अगर आगे बढ़ाते हैं इसको तो अभी देखो ऐड है, ऐड के अंदर जो x है उसमें 5 जाएगा और 8 जाएगा y के अंदर। फिर जब हमारा सब्ट्रैक्ट आएगा तो उसके अंदर 15 और 18 जाएगा, 15 18। तो सब्ट्रैक्ट के अंदर जब हम x और y को एक्सेस करेंगे तो 15 और 18 आएगा और इसका डिफरेंस माइनस थ्री रहेगा। उस केस में भी माइनस थ्री डिफरेंस रहता, लेकिन इस केस में हमारा 15 और 18 है एक्स की वैल्यू और उसमें सब्ट्रैक्ट होकर उसका रिजल्ट आएगा जो भी कॉन्सोल में आएगा माइनस थ्री। तो कुछ इस तरह से हो रहा है। अब यहाँ पर एक्स हम जब एक्सेस कर रहे हैं तो इस एक्स को नहीं एक्सेस कर पाएंगे, हम यहाँ पर इस इस फंक्शन के वेरिएबल को एक्सेस कर रहे हैं। तो आप सोच रहे होंगे, हो सकता है आपके मन में क्वेश्चन आया हो, अगर हम यहाँ पर एक दूसरा वेरिएबल क्रिएट कर देते हैं यूजर नेम से, कॉन्स्ट यूजर नेम, अभी तो ये रिलोड हो गया होगा, ये हाँ अभी रिलोड नहीं हुआ है क्योंकि अटका हुआ है हमारा डिबगर के कारण। तो अभी तक ये यूजर नेम के वजह से लाइन नंबर 11 और लाइन नंबर 18 से, तो अभी तक यूजर नेम के अंदर से अनुराग आ रहा है लाइन नंबर 11 और लाइन नंबर 18 से, क्योंकि हमने यहाँ पर यूजर नेम अनुराग रखा है। तो लाइन नंबर 11 कहाँ था, ये अभी इसको मैंने लिख दिया है, लाइन नंबर 11 ये है और लाइन नंबर 18 ये है। तो यहाँ पर जब हम यूजर नेम को कॉन्सोल लॉग कर रहे हैं तो ये आ रहा है, लेकिन अगर हम एक वेरिएबल क्रिएट कर देते हैं यहाँ पर यूजर नेम और उसके अंदर डाल देते हैं आकाश या कुछ और भी नाम, आकाश ही डाल देते हैं। तो अब आप गेस करो और बताओ ये ऐड के अंदर क्या आएगा। ऐड के अंदर जब हम यूजर नेम को कॉन्सोल लॉग यहाँ पर करवा रहे हैं, लाइन नंबर 12, लाइन नंबर 12 अब ये हो गया है। तो अब यहाँ पर यूजर नेम से यूजर नेम के अंदर से क्या आएगा, आकाश आएगा कि अनुराग आएगा? तो आपने सही गेस किया, ये आएगा आकाश। एक बार मैं इसको डिबगर को रोक देता हूँ, हटा देता हूँ और एक बार रिलोड करता हूँ तो यहाँ पर आ गया आकाश। तो अभी क्या हुआ है, एक बार फिर से हम डिबगर लगा लेते हैं और हम अपने यहाँ पर स्कोप में आके देखते हैं और डिबगर यहाँ पर सीधा लगाते हैं क्योंकि हमें उतना आगे तक बढ़ाना ना पड़े बार बार। सीधा यहाँ पर डिबगर को लगाते हैं अपने फंक्शन के अंदर ताकि फंक्शन के अंदर आके रुके। तो हमारा यहाँ पे आके रुक गया है और यहाँ पर इसका देखो local scope दिखा रहा है, इस इस फंक्शन का ऐड का local scope है। और इसके अंदर देखो यूजर नेम है अनडिफाइंड, और जैसे लाइन आगे बढ़ाएंगे यूजर नेम के अंदर आ, आ जाएगा आकाश। तो देखो यूजर नेम के अंदर आकाश आ गया और एक और यूजर नेम है यहाँ पर, देखो दो दो यूजर नेम आ गए हैं।
एक यूजर नेम है लोकल के अंदर और एक यूजर नेम है स्क्रिप्ट के अंदर। तो हमारा फंक्शन जो है, जब हम इसके अंदर कंसोल लॉग करवा रहे हैं तो ये नियरेस्ट वाले वेरिएबल को देखता है, उसके क्लोजेस्ट। तो क्लोजेस्ट स्कोप उसका क्या है, क्लोजेस्ट उसका ये फंक्शन स्कोप यानी कि local scope है उसका। तो यहाँ पर अगर उसकी वैल्यू मिल गई है तो यहाँ पर मिल गई है तो वहीं से कंसोल लॉग कर दिया। और इस केस में जब सब्ट्रैक्ट के केस में आएंगे तो इसके इसके स्कोप में नहीं मिलेगी, तो ये फिर global scope में जाके ढूंढेगा। तो कुछ इस तरह से काम हो रहा है। अभी इसको मैं आगे बढ़ाता हूँ, देखो मैं आगे बढ़ाऊंगा तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर यूजर नेम के ऊपर हवर करेंगे तो आकाश दिखा रहा है। और इसको हम आगे बढ़ा देते हैं, आगे बढ़ाएंगे और फिर यहाँ पर ये हमारा पूरा उसका जैसे लाइन खत्म होगी पूरा इसका स्कोप खत्म हो जाएगा, पूरा स्कोप डिलीट हो जाएगा और ऐड यहाँ से भी डिलीट हो जाएगा। देखो ये डिलीट हो गया। हमारा सब्ट्रैक्ट वाला आएगा कॉल स्टैक में और उसका उसके अंदर केवल एक्स और वाई है, यहाँ पर यूजर नेम हमने डिफाइन नहीं किया है, तो यहाँ पर यूजर नेम अनुराग रहेगा। और इसको हम आगे बढ़ाएंगे तो ये यूजर नेम जब कंसोल करने की बारी आएगी तो ये अनुराग कंसोल लॉग कर देगा। तो इसको हम प्ले कर देते हैं और यहाँ पर कंसोल में हमारे ये आकाश यहाँ से आ जाएगा और अनुराग यहाँ से आ जाएगा। तो इस वीडियो में हमने ग्लोबल और local scope देखा है। इसके अलावा भी और स्कोप होते हैं, ब्लॉक स्कोप और मॉड्यूल स्कोप, वो दोनों हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और नेक्स्ट वीडियो में हम और भी इस local scope के बारे में और भी इन डेप्थ समझेंगे, क्योंकि ये वीडियो अगर मैं सब कुछ बताऊंगा तो बहुत लंबी, दो घंटे की लंबी हो जाएगी। इसलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में स्कोप से रिलेटेड जो भी बचे कॉन्सेप्ट्स हैं और भी इन डिटेल इन डेप्थ अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये स्कोप अभी तक एकदम अच्छे से समझ आ गया होगा। Global scope क्या होता है, ग्लोबल के अंदर विंडो ऑब्जेक्ट क्या होता है। अभी हालांकि हमने विंडो ऑब्जेक्ट को अभी एकदम इन डिटेल एक्सप्लोर नहीं किया है, बस हमने ये देखा है कि अगर वार का यूज करके कोई भी वेरिएबल क्रिएट करते हैं तो हमारे विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर जाता है, और कोई भी जो फंक्शन डिक्लेरेशन करके हम एक फंक्शन क्रिएट करते हैं तो भी विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर जाता है और उसको हम विंडो डॉट करके एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन जो स्क्रिप्ट स्कोप होता है वो तब क्रिएट होता है जब हम लेट और कॉन्स्ट का यूज करते हैं और उसको हम विंडो डॉट करके नहीं एक्सेस कर सकते हैं। और फिर उसके बाद हमने देखा कि local scope एक फंक्शन जब हम कॉल करते हैं तो उसका एक local scope क्रिएट होता है और उसके अंदर उसके सारे वेरिएबल्स आ जाते हैं और वो सारे वेरिएबल्स उस local scope के बाहर नहीं एक्सेसिबल होते हैं, केवल उसी फंक्शन के अंदर एक्सेस कर सकते हैं हम उसको। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको global scope और local scope अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपका कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। अगर आपका कोई भी बड़ा डाउट है तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, जाके वो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना और वहां पर तुम अपना अगर कोई एरर आ रही है तो उसका स्क्रीनशॉट भी भेज सकते हो। अगर कोई भी बड़ा क्वेश्चन है तो वहां पर तुम पूछ सकते हो। अगर तुम कुछ नया क्रिएट करते हो तो उसको भी तुम वहां पर शेयर कर सकते हो। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।